हेलो फ्रेंट्स नमस्कार आपको बताना क्यों कौन सा प्ले है जिसमें हीरो जो है उसको बुराई पभी जे पाना चाहिए था तो यहाँ पर इसके अंसर दिये अगा है अब क्लाड्यो यह बात किसने कही वो मेंड इस प्ले में कही यह आपको बताना है इसका अंसर यहाँ पर गिया गया है वैट्रिस इंगे बाउट्री इस गिवन है 103 is as follows john milton was blinded in the year 1916 52 what other event in peculiar in the year john milton 1652 में अंधे हुए थे इस यह में और कौन से भी से घटना घटी ती यह आपको बताना है इसका इंसर यहाँ पर दिया गया है इस वाइफ डाइड इनकी पत्नी का निधन हुआ था सोकरेट ऑप्शन इस सी कॉस्चन नबर 104 वीच आप फालूइंग पोयम्स जिद मिल्टन राइट इन आप्टास लेवल कपलेट इन में से कौन सी पोयम मिल्टन ने आप्टास लेवल कपलेट में लिखी है या आपको इस प्रकार से हैं यहां पर आपको दोने स्टेटमेंट पढ़कर के बताना कि कौन सा फाल्स है तो इसका जो इस प्रकार से है यह एपर बोल की बारे में इस टेटमेंट है जो की सत्य है दूसरा है इसका अप्सन यहां पर यह सही हो जाएगा वन और टू दोने टू है नेक्स्ट कॉस्टन नबर 106 क्यों बताता है कि माइलार्ड जो है कुन की मृत्य होज गई है यह कौन बताता है तो सीटन जो है यह बताता है मैगबेट को सो करेक्ट आप्सन इस एग वेशन नबर 107 को किस रूप में जोइन करते हैं यह आपको बताना है तो यह है एंसर इसका प्लेराइट और राइटर की रूप में जोइन करते हैं सो करेक्ट आप्सन इस सी किस प्लेराइट किस प्लेराइट यह आपको बताना है तो इसका इंसर दिया गया है जो जहर होता है उसको फी करके वो मर जाती है सो करेक्ट आप्सन इस दिया नेक्स क्वेशन नबर 110 चार्मिंग और बीटी को किस रूप में एक्सप्रेस किया जा सकता है इसका इंसर दिया गया है इसका इंसर यहां पर दिया गया है टॉमस रीमर्ट सो करेक्ट आप्सन इस दिया सब्सक्राइब का अवतार होता है किस रूप में होता है या आपको बताना है इसका अंसर दिया गया है जेम्स जोर्स तो यह नहीं बाकी सबको मिलता है सो कर्क्राइब कोचन नवर 114 वन हंडर पर्टीन इस गिवन है इस गिवन है वुफू सेड़ वू सेड़ इन हीज़ कोई नहीं होती है यह बात किस ने कहीं तो यहां पर इसका एंसर 114 के लिए दिया गया है जान रस्किन ने बात कही थी सो कर्क्राइब बी कोच्वन नुबर 115 एपिक कि लिट्री टर्म पर एक कोईशन है एपिक क्या है आपको परभासित करना है तो एपिक को ती है लांग न्रेटिव पोएम और एस सब्जेक्ट सुक्राइब कोच्वन नुबर 116 दा रियर एक्षिन इन वर्चिव देट इस विजिएं विज यह लाइन किस में आती है किस रचना में आपको बताना है 179 के लिए एंसर हो जाएगा है हमलेट हमलेट में आती है सो करेक्ट ऑप्षान इस एक को बताना है तो यह बात किस ने कही है वलकि यह आपको बताना है 118 के लिए एंसर हो जाएगा विलियम सेख्षपेर सो करेक्ट ऑप्षान इस बीए कोश्चन नबर 119 वाट वाज वाज दा कॉस आप विलियम से डेथ इन संस और लवर्स संस और लवर्स में विलियम की डेथ का कारण क्या होता है तो यहां पर एंसर दिया कि है हनीमोनिया स सब्सक्राइब की महानतम रचनाव में से कौन से रूप में होता है यहां पर इंसर दिया गया है डियूक सो करेक्ट ऑप्षान इस बीए वेशन नमबर 121 12th night opens with the speech of 12th night किस की speech से ओपन होता है यहां पर इंसर दिया गया है डियूक सो करेक्ट ऑप्षान इस बीए वेशन नमबर 122 Shakespeare makes fun of the Puritans in his play Shakespeare ने अपने प्ले में Puritans की किस प्रकार से मजाक उड़ाई है यह आपको बताना है किस प्रकार से मजाक बनाया तो 122 के लिए यहां पर इंसर दिया गया है किस ने कहा है यह आपको बताना है तो 123 के लिए अंसर हो जाएगा वर्ट्स वर्थ सो करेक्ट ऑप्षान इस ए कोश्चन नमबर 124 दोस्ट दो तिंक किस ने कहीं है यह आपको बताना है तो इसका एंसर दिया गया है 124 के लिए सर्ट विए तो करेक्ट ऑप्षान इस रिए question number 125 and last question of this practice set I will continue if you support me by subscribing my channel question number 125 is as the better part of valor is description occurs in six pairs the better part of valor is description ये six pairs की किस रचना से लिगई है लाइन आपको बताना है तो इसका एंसर यहाँ पर दिया गया है Henry 4th part 1 so correct option is D friends ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो like करें नहीं अच्छी लगती dislike करें comment करना बिल्कुल भी न भूलें और यदि आपको इस वीडियो से कुछ लाव मिलता है तो please support me and subscribe my channel to get notification as soon as you wish thank you very much